कोविड नाइंटीन महामारी के कारण अधिकतर स्कूल काफी समय से बंद हैं और शहरी और ग्रामिड क्षेत्रों के विभिन्द स्कूलों ने ओनलाइन शिक्षा का रुख किया है हाला कि कुछ काओं ऐसे भी हैं जहां इंटरनेट कनेक्टिविटी नहीं है और ओनलाइन शिक्षा एक बड़ी चुनौती है इन गाओं में ऐसे बच्चे भी हैं जो ओनलाइन शिक्षा का खर्च उठाने में आर्थिक रूप से सक्षम नहीं है इस चिंता को देखते हुए भोर तालुका में पुड़े से 50 किलोमीटर दूर एक गाओं महालवारी ने पूरे गाओं को बच्चों के लिए सीखने के गाओं में ही बदल डाला है यहाँ छात्रों के लिए घरों की दीवारों को रंगीन ब्लैक बोल्ड में बदल दिया गया है ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि कोई भी बच्चा सीखने से वन्चित ना रह जाए दरसल इंटरनेट सेवा ना होने के कारण इन बच्चों का ओनलाइन शिक्षा यह स्वा अध्यान पूरा नहीं हो पा रहा था बच्चों को शिक्षा से कैसे जोड़ा जाए ये एक बड़ी चिंता का विशे बन गया था और इसका समाधान खोजने के लिए गाउं के ग्रामीर, शिक्षक और युबा सभी एक साथ आये और पूरे गाउं को एक लर्निंग विलेज में बदलने का फैसला किया गाउं में सौ से भी अधिक दीवारों पर विभिन विश्यों पर पाठ बनाए गए हैं इसकूलों में पढ़ाये जाने वाले चेत्र, सूत्र, आरेक और अन्य विवरण बच्चों के लाब के लिए गाउं के भवनों और घरों की दीवारों पर चित्रित किये जाते हैं